धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। क्या आपको पता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा एक प्रयोग किया जा रहा है, एक तजर्बा किया जा रहा है, एक एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है ताकि वो बिना एक पल सोए लगातार 24 घंटे तक देश की सेवा करते रहें। और दो घंटे सोने वाली जो उनकी आदत है, जिसके बारे में आपने भोपू मीडिया और उसके दलाल चाटुकार दंगाई बल्कि अब तो ईमानदार बन चुके पत्रकारों की जबानी खूब सुना होगा कि प्रधानमंत्री 22 घंटे तक काम करते हैं, महज दो घंटे सोते हैं, तो वो आदत भी खत्म हो जाए, सोने की जरूरत ही ना पेश आए। ये प्रयोग प्रधानमंत्री के जरिए किया जा रहा है, ये तजर्बा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जरिए किया जा रहा है, ये एक्सपेरिमेंट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। ये हमारा कहना नहीं है, ये कहना है भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता का। बाकायदा वीडियो जारी करके भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता ने ये बड़ा दावा किया है। ये जानकारी जो अभी तक मैंने आपके सामने रखी है, सुनने के बाद आपके जहन में कई तरीके के सवाल पैदा हो सकते हैं। पहला सवाल तो ये कि वो तजर्बा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहाँ कर रहे हैं, वो तजर्बा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस तरह से कर रहे हैं, और दूसरा कौन है भाजपाई जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किए जा रहे तजर्बे, प्रयोग, एक्सपेरिमेंट की जानकारी पहले ही मीडिया में लीक कर दे रहा है। क्या इसके खिलाफ कोई एक्शन होगा या इसे जानकारी कहां से मिली, इस बारे में इससे कोई सवाल पूछा जाएगा? इन सवालों के जवाब हमारे पास भी नहीं है, लेकिन हम आपको ये ज़रूर बताएंगे कि किस नेता ने ये बताया है। लेकिन उससे पहले कुछ जानकारियां हैं, उन्हें ज़रूर देख लीजिए। देखिए, जिस नेता का बयान मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं वो भारतीय जनता पार्टी का महाराष्ट्र से प्रदेश अध्यक्ष है, नाम है चंद्रकांत पाटिल। लेकिन मुझे लगता है उस नेता का वो बयान आपके सामने रखूं उससे पहले कुछ चीजें हैं उन पर गौर कर लेना चाहिए। पहला सवाल आपके जहन में यह आना चाहिए कि चंद्रकांत पाटिल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रयोग, तजर्बे और एक्सपेरिमेंट को लेकर कहां पर बयान दिया है। देखिए, कुछ खबरें आपके सामने रख रहा हूं, उन्हें थोड़ा सा देख लीजिए। महाराष्ट्र का नॉर्थ कोल्हापुर विधानसभा सीट है। यहां दिसंबर में कांग्रेस के जो विधायक हैं जिनका नाम है चंद्रकांत जाधव, बयान कौन दे रहा है? भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल। यहां कौन है? चंद्रकांत जाधव। इनका निधन हो जाता है, आकस्मिक इनकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद ये सीट खाली हो जाती है। इस सीट पर बाई इलेक्शन यानी कि उपचुनाव घोषित कर दिया जाता है। 12 अप्रैल को इस सीट पर मतदान होगा। 16 अप्रैल को इस सीट के चुनावी नतीजे सामने आएंगे। इस सीट का जो पुराना इतिहास है वो कुछ इस प्रकार है जो 2019 के विधानसभा चुनाव में देखने को मिला था, जब कांग्रेस के चंद्रकांत जाधव ने शानदार जीत दर्ज की थी और उन्होंने यहां पर 16,000 से ज्यादा वोटों से हरा दिया था शिवसेना के प्रत्याशी को। जी हां, शिवसेना के प्रत्याशी को हरा दिया था जिनका नाम राजेश विनायक बताया गया है। इस खबर में जो छपा है उसके हवाले से हम आपके सामने रख रहे हैं। इस बार शिवसेना भी कांग्रेस के साथ है, एनसीपी भी कांग्रेस के साथ है, लेकिन बीजेपी जैसा कि विपक्ष में खड़ी हुई है तो उसने अपना प्रत्याशी यहां पे उतार दिया है। अपने उसी प्रत्याशी के समर्थन में प्रचार करने के लिए यहां पहुंचे महाराष्ट्र के बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल और उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक तजर्बा कर रहे हैं कि वो कैसे 24 घंटे तक लगातार काम कर सकें और 2 घंटे सोने की आदत से भी उनको निजात मिल जाए। अब सुन लीजिए चंद्रकांत पाटिल को।
एक मोदी उभा राहणं हे फार सोपं नाही हो. त्यासाठी खूप मेहनत अनेक लोक घेतात आणि ते त्यांच्यावर जी इन्व्हेस्टमेंट केली ती सगळी युटिलाइज करतात. आता ते बावीस तास काम करतायत, ते ते एक प्रयोग करतायत की ज्याच्यामध्ये त्यांना झोपावं लागणार नाही अशी एक साधना ते करतात. मग तर सकाळी सहाला फोन असतो मिनिस्टरना, तर वेळेस पा साडेपाचपासून मिनिस्टर कधी फोन येतो वाट बघत असतात. तसं बहुतेक रात्रभर सगळ्यांना जागावं लागतं. म्हणजे.
सुन लिया आपने चंद्रकांत पाटिल को। हालांकि आप ये बयान सुनने के बाद उन बयानों को भी याद करना चाहेंगे जो कुछ दिनों पहले तक चंद्रकांत पाटिल दे रहे थे। कह रहे थे कि मार्च तक महाविकास आघाड़ी की सरकार गिर जाएगी, लेकिन जब सरकार नहीं गिर पाई तो अब बात कर रहे हैं 2024 की और इस चुनाव को काफी महत्वपूर्ण चुनाव बता रहे हैं। कहा जा रहा है कि इसके बाद महाराष्ट्र में पंचायत चुनाव होंगे और मुंबई महानगर पालिका के भी चुनाव होंगे। उन चुनावों का इसको सेमीफाइनल माना जा रहा है। देखना दिलचस्प होगा कांग्रेस यहाँ पे जीत पाती है या भाजपा कांग्रेस को हरा देती है। वैसे हम जानते हैं इतिहास लंबा चौड़ा है, जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीट पर काबिज हुए हैं प्रधानमंत्री की, तब से बाई इलेक्शन उपचुनाव जब भी होता है भाजपा हार जाती है, लेकिन जब जो फुल फ्लैश चुनाव होते हैं विधानसभा के हों लोकसभा के हों, वहां पे हमेशा भाजपा ही जीतती है। तो यहाँ परिणाम इतिहास दोहरा सकते हैं कि उपचुनाव में भाजपा हार जाए, लेकिन जो बयान चंद्रकांत पाटिल ने दिया है भोंपू मीडिया और उसके दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकारों को अपनी भाषा बदलनी पड़ेगी और कहना पड़ेगा कि देखो ऐसा प्रधानमंत्री कहीं मिल सकता है जो प्रयोग कर रहा है इस बात के लिए कि 24 घंटे जाग कर देश की सेवा कर सके। बाकी तो आप लोग सब जानते ही हैं, ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।